हाई गाईस क्या हाले सब बढ़िया तो देखो आज के इस एडिटिंग ब्रेकडाउन सीरीज के तीसरे एपिसोड में हम लोग सिखने वाले हैं अभी ये यूट्यूब चैनल के वीडियो में जो ये वाला जो टेक्स पॉप अप एनिमेशन होता है वो कैसे आप लोग क्रिये प्रो में ही क्रियेट कर सकते हो आफटर इफेक्ट का कोई जरूरत नहीं है जब जरूरत होगा हम लोग आफटर इफेक्ट यूज करेंगे और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस एनिमेशन का प्रिवीव देखना काफी जादा जरूरी है और खेर आप लोगों ने पहले ही देख लिया था बट फिर भी देख लेते तो यह जो animation है यह उनके videos में यूज होने वाला animation है और यह animation है यह मेंने create किया है जो कि मैं आप लोगों को आगे भी सिखाने वाला हूं कि इस animation को कैसे create कर सकते हो और मुझे जितना लगता है कि दोनों के दोनों जो एनिमेशन से वो exactly same लग रहे हैं और आगे भी अगर इस तरीके के वीडियो देखने हैं देन चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना एंद देन उस बेल आइकन को भी all पर प्रेस कर लेना ताकि जब भी मैं कोई भी वीडियो अपलोड करो तो आप लोग यह वाला वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं 14th of June को और 13th of June को जो उन्हों ने वीडियो अपलोड किया था उसके स्टार्टिंग पूर्शन में कुछ यह वाला एनिमेशन था कुछ टाइम तक उसके बाद यह वाला एनिमेशन देखने को नहीं मिला मुझे जितना देखने क यह जो एनिमेशन है वो तो कितना भर यूज होता है तो देखो उनके वीडियो में क्या होता है कि single line text pop up Yep these math about's 지금 came अनदा के वुद्जे बंके वीडियो में काफी तरह के लेयर के आते है और सारी के सारे layers का दिखाना तो इस विडियो में possible है Cum तो इस वज़े से मैंने क्या किया है कि double layer का जो है वो मैंने आप लोगों को दिखाया है और उस तरीके से दिखाया है कि अगर वो saw layer का भी अगर आप लोग बनाओगे तो उसमें आप लोगों को दिक्कत नहीं होगा अगर यह animation आप लोग पूरा देखोगे तो आप लोगों क create कर सकते हो और इस ट्यूटरियल में मैंने यह भी बताया है कि हाफ जो लाइन से उन में से जो highlight होता है उनको कैसे color change करना है सारा कुछ मैंने बता दिया है ताकि आप लोग जो भी line का बनाना चाहते हो वो आप लोग कर सकते हो तो इस वीडियो को create करने के लिए as a reference हम लोग लेने वाले है ओडिसा train accident वाला जो उनका वीडियो है वो as a reference हम लोग लेने वाले हैं ताकि हमारा जो output है वो same as it is रहे उनके वीडियो के तरह तो वो करने के लिए हम लोग क्या करेंगी कि उनका जो text है जो same text है वही हम लोग copy करेंगे और हम लोग यह जो animation है उनमें वही same text का इस्तेमाल करेंगे सबसे पहले आप लोगों को premiere pro open कर लेना है वह open हो जाने के बाद आप लोग को कुछ इस तरीकी का interface देखने को मिलेगा अगर आप लोग अपने existing कोई भी project पर यह वाला animation बनाना चाहते हो देन वह आप लोग open कर सकते हो मैं यहाँ पर नया project create कर लेता ह इसके लिए मैं यहाँ पर new project पर click कर लेता हूं और यहाँ पर project name पर डाल देता हूं अभी a new pop-up text animation sequence name में भी मैं यही same जो name है वो डाल देता हूं यहाँ पर paste कर देता हूं and then create वाले option पर click कर लेता हूं तो उसके बाद कुछ इस तरीके का interface देखने को मिलेगा जिसे workspace कहते ह मैंने खुद का workspace बना कर रखा है क्योंकि मुझे timeline बरा चाहिए यहाँ पर आप लोगों को by default कुछ इस तरीके का workspace देखने को मिलेगा यहाँ पर timeline काफी ज्यादा छोटा हो जाता है तो इस वज़े से मैं यहाँ पर काम करता हूं आप लोग यहाँ पर सेम ही सब कुछ सेम है मैंने कुछ rearrange किया है तो वह आप लोगों को adjust कर लेना है तो उसके लिए सबसे पहले हम लोग को क्या करना है import media to start तो यहाँ पर double click करना है और मैं यहाँ पर as a reference हम लोग जो भी वीडियो लेने वाले हैं वह हम लोग यहाँ पर import कर लेते हैं वह import हो जाने के पाद आप लोग तो उसके बाद यहाँ पर आप लोगों कुछ इस तरीके का new sequence का pop-up आजाएगा तो यहाँ पर sequence name में भी मैं वही जो नाम मैंने copy किया था वह मैं यहाँ पर paste कर देता हूं and then ok press कर देता हूं और मैंने यहाँ पर create किया है 1080p 25 frames per second का sequence मैं 4K नहीं create करने वाला क्योंकि यह इस time screen भी record हो रहा है तो काफी जादा lag देखने को मिल जाएगा तो इस वजह से मैं 1080p 25 frames per second का sequence create कर रहा हूं and then ok press कर देना है तो आप लोग इस तरीके का interface देखने को मिलेगा तो हम लोग सबसे पहले देख लेते हैं तो as a reference हम लोग यह वाला वीडियो लेने वाले हैं odysa train accident वा जैसे कि यह वाला वीडियो यहां पर देख सकते हो कितने सारे यह जो animation है सेम यह वाला animation हम लोग create करेंगे तो यह वाला देख सकते हो कितने बार use हुआ है तो इस तरीके से आप लोग बाकी जितने भी उनके वीडियो आप लोग जाकर देखोगे तो इस तरीके का animation आप लो समझ में आ जाएगा कि उसको कैसे क्रियेट करना है जैसे कि यह वाला जो एनिमेशन है इसको चलो हम लोग frame to frame observe करते हैं लैन आप लोगों को सब कुछ सारा कुछ आप लोगों को समझ में आ जाएगा तो यहांपर पहले frame से देख सकते हो कि यह किसी के अंदर से आ रहा है और छोटा हो के बरा हो रहा है और यहां पर देख सकते हो कि एक-एक करके आ तो सेम यही जो animation है उसको हम लोग create करेंगे यह जो animation है और हम लोग क्या करेंगे कि यह जो video है इसको मैंने quick time player पर open कर लिया है ताकि मैं यह जो text है इसको मैं same to same यहाँ पर लिख सकूँ तो यह वाला animation create करने के लिए आप लोगों को सबसे पहले कुछ इस तरीक का black color का यहाँ लोगों को कुछ दिखाई नहीं देगा, तो वो करने के लिए हम लोगों को simply अपने project पर जाना है, और इधर से हम लोगों को new item पर click करना है, then color matte पर click करना है और जो भी आप पर 10 सेकेंड का एनिमेशन बनाने वाला हूं तो मैंने यहां पर 10 सेकेंड तक ड्रैक कर लिया है और उसके बाद आप लोगों को सिंप्ली क्या करना है कि इस तरीके का आप लोगों को यह वाला जो ब्लैक है इसको बनाना है देन आप लोगों को सिंप्ली इस रेक्टेंगल ट रहता है देन आप लोग की विंडो पर जा सकते हो यहां से आप लोग यह जो इसेंशियल ग्राफिक्स है इसको ओपन कर सकते हो यह वाला इंटरफेस देखने को मिल जाएगा देन आप लोग को इस शेप 01 पर आप लोग को क्लिक करना है देन आप लोग को जाना है यहां पर ज ये जो एंगेल इनको आप लोगों को यहां से हां यह नीचे वाले को इधर ले कर आ जाumer आप लोगों को दूसरे 9600 की video का ब्रेगडाउन फिडियो चाहिए और he इंप्वूर्टनल स्किस ऀ कोमेंट तक बताना क्योंकि मैं हर एक चीजेंड में बताकर वीडियो बनाने का कोशिश करता हूँ और इस वज़े से वीडियो काफी जादा लंबे बन जाते हैं और अगर मैं पूरे वीडियो का breakdown वीडियो निकालेंगा तो दो तीन वेब सेरीस निकालने से भी complete नहीं होगा देन आप लोगों को चले जाना है essential effects control पे आप लोगों को इसको सिलेक करना है और इसको पूरा का पूरा मतलब नीचे जो background है उसके टाइम लिटेक आप लोगों को इसको ड्रेग करके लेकर चले जाना या फिर क्या करना कि इसको चले जाओ effects control ग्राफिक्स पे और इसका जो ओपेसिटी है इसका यहां पर वाइट का इसका location को कुछ इस तरीके से घटा देना कुछ इस तरीके का mix हो जाएगा देख सकते हो कि पूरा exactly उनके तरह लग रहा है अगर आप लोग कंपेर करोगे तो कुछ इस तरीके का देख सकते हो यहां पर मैंने background में को color map यूज किया है बट वहां पर उनका जो वीडियो है व को कोई separate layer नहीं बनेगा वो इस ग्राफिक्स जो है इसके अंदर ही घुष जाएगा वह जो टेक्स्ट दरने कर लिया है तो Quick time player मुझी क्या करना है कि यह जो text है इसको में simply Command-C से copy कर लेता हूं then मैं क्या करूंगा टाइप tool को select करना है program monitor पर एक लֆ है लेफ्ट माउस क्लिक करना है then Command-V press करना है तो यह जो animation है मतलब यह जो text है वो यहाँ पर आ जाएगा तो simply इसको select कर लेना है then क्या करना है effects control पर जाना है और इसको सबसे पहले तो इसको time set कर लो then इसको simply यहाँ पर इस arrow को click करना है then यह सारा का सारा control panel आ जाएगा आपके सामने then इसको simply फिट से select करना है और इसको क्या करना है bold पर select कर लेना है यह regular पर रहेगा इस तरीके से तो आप मैंने यहाँ पर already bolt था क्योंकि मैंने पहले bolt किया था तो उसके बाद आप लोगों को simply इस position से आप लोगों को adjust कर लेना है कि कहाँ पर आप लोगों को रखना है इस text को और यहाँ पर मैं क्या करता हो essential graphics से इसको center पर कर लेता हो उसके ब options मतलब hold करके रखना है then left mouse click करके इसको एक track उपर लेकर जाना है तो इसका एक duplicate वो बन जाएगा then आप लोगों को क्या करना है कि इनका जो बाकी जितने भी text है इनको delete कर देना है अभी कुछ इस तरीके से हो गया है मतलब यहाँ पर मैंने सिर्फ और सिर्फ odysha रखा है लोगों को simply जो पहले आप लोगों जो text लिखा था जो पूरा का पूरा complete text था उसको delete कर देना है then इस इनको कुछ नीचे इस तरीके से drag करना है इसको इसके अंदर डाल देना है then यह वाला जो feel वो आ गया है अभी आप लोगों के अंदर यह जो question है वो आ रहा होगा कि मैंन जो भी मतलब जितने space रहना चाहिए वो space हर एक में same नहीं होगा तो वो adjust करने के लिए मैंने वो trick apply किया जो अभी आप लोगों को बताया मैंने तो यह सारे के सारे text को select करना है जो भी चार text के layer से उनको select करना है और right mouse click करना है then nest वाला जो option है उसको select करना है then यहाँ पर लि इस तरीके का mask आपके सामने आ जाएगा इसको simply आपके text के ऊपर drag करना है then इनके corners को आप लोगों को adjust करना है तो आप लोगों को simply कुछ इस तरीके का mask बना लेना है यह वाला mask बनने के बाद आप लोगों के अंदर यह जो सवाल है कि mask मैंने क्यों create किया तो अभी आप यह जो लेयर है text layer है इसको double click करना है then आप लोगों को करना है यह है कि यह जो सारे के सारे text है इनको एक एक लेयर इधर लेकर चले जाना है लेडर के तरह बनाना है सीरी के तरह और उसके बाद आप लोगों को simply करना क्या है कि इनके जो position and scale है इनसे आप लोगों को क्या करना है वो छोटे से बरा हो रहा था आप लोग यहां पर देख सकते हो उनके वीडियोस को अगर आप लोग अच्छे से देखोगे तो यहां पर जो एनिमेशन है simply यहां पर देख सकते हो यह छोटा रहता है यह जब निकलता है तो पूरा बाहर आता है जब थोड़ा सा बरा हो जाता है तो हमें वह एनिमेशन क्रियेट करना है एक के करके तो सबसे पहले ओडिसा को हम लोग कर लेते हैं इसको सिलेक करना है यहां पर हम को पोजीशन एंड स्केल पर आप लोगों को वह की फ्रेम टॉगल एनिमेशन जो है उसको अन कर लेना है देन हम लोग क्या करेंगे कि इसको एक फ्रेम इधर इधर चले जाते हैं तो सबसे पहले यहां पर देख लेते हैं कि उन लोगों ने कितने फ्रेम पर यह जो एनिमे प्रेला स्टोरी तो इन सब टॉपिक्स के ऊपर मैंने वहां पर इन डीटेल वीडियो अपलोड किया है तो उन सब वीडियो को इस वीडियो के बाद चेक आउट कर सकते हो और मैं इस चैनल पर हर एक एडिटिंग सौफट्वेर के इन डीटेल एडिटिंग कोर्से करते हैं यहां तक हम लोग और एक फ्रेम लगा देते हैं यह लगाने के बाद आप लोगों को सिंप्ली इन को कर देना है इस इन और इसको कर देना है इस आउट वह हो जाने के बाद आप लोगों को सिंप्ली इसको क्या करना है कि इसको नीचे ड्रैक करना है तो उसके जाएगा तो वह एक्जेक्ली उसी जगह से उपर जाना चाहिए कुछ इस तरीके से आप लोगों को सारे के सारे जो टेक्स्ट है उनको एनिमेट कर देना है तो यहां पर देख सकते हो कि ओडिसा इतने तक में निकल जाता है तो हम लोगों को इसको आगे खिसका देना है इतन इन और इसको कर देते हैं यह हो जाने के बद आप लोगों को सबसे पहले तो पहले फ्रेम पर चले आना है और इसको कर देना है 70% सेम पहले के तरह और इसको यहां पर लेकर चले आना है अभी आप लोगों को देखना है कि वो सेम जगे से उपर आ रहा है या फिर नहीं और अगर आ रहा है देन थोड़ा सा नीचे खिसका देना है अभी अगर आप लोग फाइनल एनिमेशन देखोगे तो कुछ इस तरीके का बन जाएगा यहाँ पर देख सकते हो मैं अंदर से आ रहा है और इसके जो मास्क है इसको हम लोग थोड़ा सा ऊपर ले लेते हैं इस तरीक से हम लोगों को नीचे वाला जो लेयर था उसको भी सेम इसी तरीकी से एनिमेट करना है तो मैं वह वाला नहीं दिखाने वाला क्यूंकि सेम इसी टाइप से करना है तो आप लोगों को यह वाला वीडियो करना है और उसी सेम तरीकी से सेकेंड लाइन कर लेना है मैं यहाँ पर इसका जो second line है उसको भी कर लेता हो, करने के बाद मिलते हैं, तो सबसे पहले उनके वीडियो का animation चलाते हैं, फिर हम लोग देखते हैं कि हमारा कैसा हुआ है, तो ये उनके वीडियो का था, और ये वाला हमारे वीडियो का है, तो exactly same लग रहा है, अभी हम लोग को क्या add कर करना है, अभी हम लोग को एक ही चीज add करना है, वो है ये वाला जो yellow line है, जो highlight हो रहा है, वो line हम लोगों को add करना है, तो वो करने के लिए क्या करना है, आप लोगों को simply चले जाना है, अपने project panel पर और उधर से हम लोगों को new item पर जाना है, then color matte select करना है, ok press कर देना है, then आ time है, इसको यहां पर डाल देना है, और यहां पर इसको cut लगा देना है, जितने तक नहीं चाहिए, अभी आप लोगों को जाना है effects control पे, और यहां पर जाने के बाद इसके opacity को थोड़ा सा घटा देना, और आप लोगों को फिर से जाना है effects पे, और इधर सर्च करना है crop tool, वो सर्च करने के बाद इसको simply इस highlighter के ऊपर drag and drop करना है, देन आप लोगों को फिर से जाना है effects control पे, और इसके crop tool से आप लोगों को इसको simply ऊपर वाला जो है, इसको यहां तक कर देते हैं, इसको इसके position से हम लोग क्या करते हैं, कि इसको यहां तक लेकर चले जाते हैं, मतल highlighter है, इसको क्या करना है, कि text layer के नीचे डाल देना है, text layer के नीचे डालने के बाद आप लोगों को कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाएगा, उसके बाद crop effect के अंडर आप लोगों को यह जो right है, इसको आप लोगों को toggle animation पे यहां पर key लगा देना है, इसको कर देना है, ease in, इसको कर देना है, ease out, इसको यहां पर क्या करना है, कि इसको पूरा का पूरा घटा देना है, 100%, तो फिर हमारा जो यह animation है, वो create हो जाएगा, आपर निकलते ही वो आ जाएगा, और अगर आप लोगों को थोड़ा सा late चाहिए, तो थोड़ा सा यहां पर लेकर चले जा सकत हो, यहां पर देख सकते हो, कि वो हो गया है, यह जो highlight animation है, वो हो गया है, अभी वो color change हो जाता है, जब यह क्यों आता है, उसके बाद से, इसका जो color है, वो हो जाता है, चेंज, वो करने के लिए, आप लोगों को simply करना है, कि यह जो text layer है, इसको simply फिर से duplicate करना है, alt या फिर option hold करके रखना है, और left mouse click करके इसको उपर drag करना है, इस पर जाना है, फिर से effects पर और इधर से आप लोगों को क्या करना है, कि search करना है, lumetri color, वो जो lumetri color effect है, वो simply आप लोगों को यह जो अभी आप लोगों ने text जो है, वो nested sequence जो आप लोगों ने copy किया था, उस पर आप effects control पे, वहाँ जाने के बाद आप लोगों को नीचे scroll करना है, और limitary color के अंडर आप लोगों curves देखने को मिलेगा, उस पर आप लोगों को यह जो arrow है, इस पर click करना है, यह जो white color का जो curve है, इसके यहाँ पर आप लोगों को click करना है, और इसको नीचे drag कर देना है, और यह जो है, इसको ऊपर लेकर चले जाना है, तो यह पूरा का पूरा black हो जाएगा, इस तरीके से, तो अभी आप लोग देख सकते हो कि यह पूरा का पूरा black हो गया है, अभी आप लोग पूछोगे कि यह तो पूरा का पूरा black होना नहीं चाहिए था, तो इसको फिर से हम चाहिए तो यहां पर की लगा देना है इनको क्या करना है कि इसको कर देना है इसको कर देना है इस आउट और यहां पर इसके पहले फ्रेम पर इसको जीरो कर देना है तो आप लोगों को कुछ इस तरीके का जो animation है वो आपके सामने है तो फिर से compare कर लेते हैं इसके पहले फ्र है तो कैसा लग रहा है वो मुझे कॉमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताना तो अभी आप लोग देख सकते हो कि इसके फर्स लाइन का जो लेटर से उनको मैंने हाइलाइट किया है और उनका जो कलर है उनको चेंज किया है तो इस तरीके से आप लोग किसी भी लाइन के उनके वीडियो का कोई भी ऐसा पार्ट क्या करते हैं कि यहां पर डाल देते हैं यह वाला पार्ट के बेक्राउंड को कर देते हैं डिलीट और इस वीडियो को यहां पर ड्रैक कर देते हैं तो अभी आप लोग देख सकते हो कि एनिमेशन सेम हुआ है या फिर नहीं यह जो चेंज है, color change है, वो भी same तरीके से हो रहा है, तो इस तरीके से आप लोग जितने भी line का animation बनाना चाहते हो, वो आप बना सकते हो, अगर आप लोगों को ये वाला highlighter उपर चाहिए, तो वो भी आप लोग कर सकते हो, simply चले जाना है, effects control पे, और इस highlighter को इसके text के नीचे डाल दे देना है, क्योंकि वो भी black हो रहा है, अभी हम लोगों को ये जो है, इसको सिर्फर सी black करना है, और half part को black करना है, तो वो करने के लिए आप लोगों को simply इसको fit से alt and upper trace कर देना है, अभी हम लोगों को ये वाला part को सिर्फर सी black करना है, तो अभी आप लोगों को क्या है कि य पर पार्ट नहीं जाहिए क्योंकि ये वाल पार्ट भी ब्लैक हो जाएगा अगर आप लोग इस पे Ribnaj कलर इफेक्ट डालोगे यहा आतारी कलर इफेक्ट पर टालोगे और इसके खुर्ब्स को अगा अगर अप लोग इस तरीकियों कर ना है इतने तक और अभी इसके opacity के साथ आप लोगों को फिर से same जो हम लोगों ने वहाँ पर किया था इसके साथ भी वही करना है यहां के opacity पर आप लोगों को लगा देना है और इधर पर चले जाना है और यहां पर click करना है इसको कर देना है ease in इसको कर देना है ease out इसके पहले फ्रेम पर जाना है और इसको जीरो कर देना अभी आप लोग यहां पर देख सकते हो कि जो एनिमेशन है वो उस हाफ पार्ट के लिए तयार हो गया है तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से मैंने यह एनिमेशन क्रियेट किया है सेम इसी प्रका टेक्स डाल देना आपका काम बन जाएगा तो इस वीडियो में हम लोगों ने सीखा कि अवी यह यूट्यूब चैनल से जो यह वाला टेक्स पॉप अप एनिमेशन है वो कैसे क्रियेट करना है तो अगर आप लोगों को यह वाला वीडियो पसंद आता है देन चैनल को जादा अच्छे लगेंगे बाइद वे मैंने ओडिसा ट्रेन एक्सिडेंट की ऊपर इन डीटेल वीडियो अपने सेकेंड चैनल पर अपलोड किया है इस वीडियो के बाद उस वीडियो को जाकर जरूर चेक आउट कर लेना उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर भी मिल जाएगा या फिर आई बटन पर भी आ रहा होगा एंड इंट स्क्रीन पर भी आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा तो इस वीडियो को पूरा देखकर उस वीडियो को देखने जाना अधर्वाइस वीडियो का ओडियन्स रिटेंशन काफी जादा कम हो जाए उसका ब्रेकडाउन वीडियो में अपलोड किया है और वो भी उसका पार्ट वन है पार्ट टू बहुत ही जल्द में इस चैनल पर अपलोड करूंगा तो उसके लिए स्टे ट्यून रहना मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक्स वर वाचिंग बाई बाई